नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज बात करने वाले हैं SSC GD भर्ती 2021 के बारे में। दोस्तों पदों की संख्या क्या रहने वाली है, एग्जाम का शेड्यूल, सिलेबस जो इस बार बदलाव क्या होगा, माइनस मार्किंग रहेगी कि नहीं रहेगी, उम्र सीमा में कितनी छूट मिलेगी, सारे डाउट्स आपके क्लियर किए जाएंगे और कितनी वैकेंसी रहेंगी सारे प्रूफ के साथ दिखाए जाएंगे, क्योंकि जो बंदा SSC GD से जुड़ा रहेगा वही आपको सटीक जानकारी दे जा सकता है। घर में बैठ के कोई सही सही सटीक जानकारी आपको नहीं मिल सकती। तो मैं आपको बताऊंगा, प्रूफ भी दिखाऊंगा। तो चलते हैं वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा। चैनल पर नया विजिट किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा SSC GD के ऑफिशियल ऑथेंटिक न्यूज़ के लिए। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको प्रूफ दिखा दूं, क्योंकि मैं खुद UP sorry SSC GD aspirant हूं, तो मैं आपको सही जानकारी दे सकता हूं। ये 2018 का रिजल्ट है। यहाँ पे देखिए मेरा रिजल्ट है, सब जानते हैं मेरे मेरा नाम क्या है, गौरव सिंह नाम है, सब लोग जानते हैं, सभी जो भाई हमारे सब्सक्राइबर सब जानते हैं। अब अब, अब आपको एक प्रूफ और दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा SSC GD का जो एडमिट कार्ड था, जो एग्जाम का है, ठीक है, ये जो मेरा वो रिजल्ट था जिसमें मैं पास हुआ था। तो अब आपको चलता हूँ ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके, क्या सच्चाई है क्या झूठ है इसमें। तो भाई जो भी SSC GD संबंधी जानकारी आपको दूंगा ना, सब अनुभव के साथ दूंगा, सही दूंगा, ठीक है। जो बताऊंगा वो पढ़ लेना, हंड्रेड वन परसेंट पास होने से कोई नहीं रोक सकता, टॉप भी कर जाओगे। सबसे पहले आपको दिखा दे रहा है एग्जाम कैलेंडर के बारे में, जो जरूरी चीज़ है कि क्या ये संभावित है या अभी तक फंसेगी ये भर्ती। तो देखिए जो SSC GD constable दिखा रहा है ना 2020 के, इसकी आपका कैलेंडर था जो इसमें दिखाया गया 25 मार्च से लेके आपका 10 मई तक चलेगा और अगस्त के बारे में दिखाया गया। तो भाई एक बात क्लियर है, कोरोना के बाद जितने भी एग्जाम शेड्यूल थे उसमें एक दिन एक मिनट का भी देरी नहीं किया गया, सारे शेड्यूल काम समय से काम कर रहे हैं, एक दिन भी देरी। तो ये आपका जो दिखा रहा डेट ना, ये हंड्रेड परसेंट है। तो अभी से जहाँ भी क्लास आपको लेना है ले लीजिए, यदि हमारे द्वारा क्लास चाहिए तो आपको मैं बोल दूंगा अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बाद में आपको क्लास का मैं शेड्यूल दे दूंगा। अब अगली बात वैकेंसी के बारे में दोस्तों, तो ये आपका डेट फिक्स है, ये आपका अगस्त में एग्जाम हंड्रेड परसेंट होगा, इसमें आप कोई एक परसेंट ऐसा चांस नहीं कि एग्जाम नहीं होगा। अब देखिए vacancy, vacancy दोस्तों कहीं पे चौरा चौरासी हज़ार, पचासी हज़ार, छियासी हज़ार, लेकिन देखिए ये चौरासी, पचासी हज़ार, छियासी हज़ार दिखा रहा है, ये वैकेंसी रिक्त है। भर्ती बोर्ड के पास इत, इतना का भी अध्याचन शायद नहीं आया है। वैकेंसी जो भी आपकी होगी इतना श्योर है कि बासठ हज़ार प्लस, बासठ हज़ार से ऊपर पैंसठ हज़ार, सत्तर हज़ार भी जा सकती है ये वैकेंसी, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है। एक साल पहले का ये अध्याचन है, कोरोना के पहले का, तो एक से एक हज़ार सॉरी एक साल पहले का अध्याचन है, तो काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी हमें रिक्त हुआ होंगे। तो ये वैकेंसी आपकी जल्द से जल्द आने वाली है। मार्च में आपका चौरासी हज़ार प्लस अराउंड बोला जा सकता है, इतने पद की वैकेंसी आएगी। तो आप प्रिपेयर रहिए, अभी से तैयारी कीजिए, बाद में वैकेंसी आने के बाद तैयारी नहीं होती, ये सच्चाई है।
अब मैटर करता है उम्र सीमा को लेकर। देखिए उम्र सीमा अभी यूपी पीसीएस हो गया, बहुत से यूपी एससी हो गया, ठीक है, बहुत जगह एक एक साल का, मैक्सिमम जगह एक एक साल का। यूपी की बहुत वैकेंसी आने वाली है, उसमें भी एक से दो साल का एज में छूट दिया जाए। रीजन मैं बता दे रहा हूँ क्या है, रीजन क्या है, कोविड की वजह से, कोविड की वजह से हर चीज़ डिले हो गया है। तो जो बच्चे तेईस साल हो गए हैं या चौबीस साल हो गए उनको हंड्रेड परसेंट मौका मिलेगा, एक साल की छूट हंड्रेड परसेंट मिलेगी। रीजन क्या है, कोविड, कोविड की वजह से आपको छूट मिलना अनिवार्य है। तो ये बच्चे परेशान आ रहे हैं कि सर मेरा एज खत्म हो गया है, मेरा होगा कि नहीं होगा। आपका हंड्रेड परसेंट होगा SSC GD में, यदि आप चौबीस साल हैं जनरल से तब भी, और ओबीसी से जो भी आपका तेईस सत्ताईस साल है तब भी, एससी एसटी का एक्स्ट्रा जोड़ लीजिएगा, सबको छूट मिलना इस बार हंड्रेड परसेंट अनिवार्य है। तो भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, सभी स्टडी ग्रुप में शेयर करना बोले। जो ये डेट दिया गया है ना, इस डेट से आप तैयारी कीजिए, पास हो जाएंगे। क्योंकि देखिए जैसे जैसे समय बीतता है वैसे वैसे आपका आप कटाव भी बढ़ता है, कंपटीशन भी बढ़ता है। तो कंपटीशन जो आज पिछली बार अठहत्तर थी वो इस बार अस्सी भी हो सकती है, इस बार पचहत्तर भी कटाव जा सकता है। तो वो वैकेंसी के ऊपर डिपेंड करेगा और एग्जाम के ऊपर कि उसका एग्जाम का लेवल क्या था। लेकिन आप तैयारी में लगे रहिए, हम आपको जल्द से जल्द क्लास लेके आएंगे, आपको बता देंगे कम समय में क्या पढ़ना है, आराम से निकालेंगे। क्योंकि मैं खुद एग्जाम निकाला हूँ, मैं हर चीज़ में क्वालिफाई हूँ, तो आपको बेस्ट गाइडेंस के साथ बता दूंगा। तो दोस्तों जो जानकारी थी आपको दे दी गई है, जल्द से जल्द एक नए वीडियो के साथ मुलाकात होगी SSC GD के लिए। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।